सो, आज निफ्टी ने गैप ओपनिंग दिया था। कल मैंने आपको बताया था निफ्टी में गैप ओपनिंग यहां पर देखने को मिलेगी। 520 के टारगेट दिए थे और निफ्टी लगभग 520 के पास टच करके वापस से एक बार अपवर्ड मोमेंटम यहां पर लिया और निफ्टी आज 19,681 का हाई बनाने में कामयाब रहा, लेकिन सस्टेनेबिलिटी यहां पर नहीं हो पाई। जिस तरीके से अभी crude ऑयल के प्राइसेस जंप कर रहे हैं, सोने के प्राइसेस में भी तेजी है और साथ ही जियोपॉलिटिकल टेंशन खासतौर से इसराइल और हमास के बीच में बढ़ा है, उसकी वजह से भी यहाँ पर अभी Equity market में वो कॉन्फिडेंस नहीं देखने को मिल रहा है। निफ्टी के क्लोजिंग आज 19,605 के पास देखने को मिली, सेंसेक्स की क्लोजिंग पैंसठ हज़ार छः सौ पचासी के पास और बैंक निफ्टी के क्लोजिंग तिरालीस हज़ार सात सौ तिरालीस के पास क्लोज देखने को मिली और लगभग सभी यहां पर सौ सवा सौ पॉइंट डाउन होते हुए नजर आए। अगर आज सेक्टर की बात करें तो जो बुलिश सेक्टर रहे, तेजी की तरफ रहे, उनमें कंस्ट्रक्शन, सीमेंट, मीडिया ये ऐसे काउंटर रहे जो कि गिरते market में भी चढ़त का काम करते हुए नजर आए और थोड़ा सा रुकावट इनमें देखने को मिली। लेकिन ज़्यादातर सेक्टर जो कि finance, bank, realty, power, PSUs, FMCG, auto, इन सभी काउंटर में यहाँ पर profit बुकिंग ही देखने को मिली। फिलहाल आज का गेनर यहाँ पर बजाज ऑटो रहा, जिसने कि अपने रिजल्ट के दम पर 6% की रैली दिखाई और 5% ऊपर क्लोजिंग होने में कामयाब रहा। फिलहाल Hero MotoCorp, UltraTech cement, IndusInd bank, Cipla ये ऐसे काउंटर रहे जो कि तेजी के साथ बंद होते हुए नजर आए। लूजर्स की बात कर लें तो Wipro, VDL, Tech Mahindra, GAIL, Sun Pharma ये ऐसे काउंटर रहे जो कि 3% से 1.5% निगेटिव क्लोजिंग के साथ यहां पर क्लोज होते हुए दिखाई दिए। फिलहाल वाई data यहां पर काफी हद तक पुट साइड से सपोर्ट दिखा रहा है और 19,500 की पुट पे अच्छा खासा ओआई बिल्डअप देखने को मिला है। call साइड से भी लगभग 19,700 की स्ट्राइक पे अच्छा खासा ओआई देखने को मिल रहा है, तो ये एक रेंज यहां पर बनती हुई नजर आ सकती है। फिलहाल अगर इंट्राडे चार्ट को यहाँ पर देखें तो ज़्यादातर जो है वो बेरिश साइन ही दिखाई दे रहे हैं। गैप फिल के बाद वापस से एक डाउनवर्ड channel यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है और इसी वजह से मूविंग एवरेजेस या फिर मोमेंटम इंडिकेटर सभी सेल की तरफ सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर इमीडिएट रेजिस्टेंस की बात करें तो 19,700 पहला सपोर्ट और दूसरे सपोर्ट दूसरा रेजिस्टेंस और दूसरे रेजिस्टेंस की बात करें तो 19,780 ये यहाँ पर रेजिस्टेंस के तरीके से काम करते हुए नजर आएंगे। फिलहाल सपोर्ट की बात कर लें तो 19,580 और 19,500 ये दो सपोर्ट अभी market में काम यहाँ पर करते हुए नजर आएंगे।
कल के लिए अगर देखें तो कल क्वार्टरली रिजल्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट कंपनीज के हैं, जैसे JSW steel, Hind Hindustan zinc, Reliance, JSW energy, CG power, L and T finance, Gland pharma, इन सभी के अर्निंग्स यहाँ पर आने हैं और, और इसी के ऊपर market यहाँ पर डिपेंड होगा। लेकिन फिर भी अभी भी निफ्टी का ट्रेंड यहाँ पर डाउन है और 19,500 के लिए फिर से स्ट्रगल करता हुआ, यानी कि उस लेवल्स को टच करने के लिए यहाँ पर फाइट करता हुआ नजर आएगा।